सो हेलो एवरीवन, इस वीडियो में बात करेंगे डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट की तरफ से, यानी जो आपके इंडियन डाक विभाग है उसकी तरफ से यहाँ पे न्यू रिक्रूटमेंट जारी की गई है। आपके न्यू भर्ती यहाँ पे आ चुकी है, जिसमें ITI वालों के लिए यहाँ पे काफ़ी पोस्ट निकाली गई है। काफ़ी तो नहीं कह सकते, थोड़ी बहुत पोस्ट निकाली गई। आठ दिसंबर की डेट में ये नोटिफिकेशन यहाँ पे आपके पब्लिश किया गया है। तो इसमें देख सकते हो, application are invited for the year two thousand twenty from eligibility candidate Indian citizen होना चाहिए। लास्ट डेट कब रखी गई है, तो लास्ट डेट आपकी जो रखी गई है नौ ग्यारह दो हज़ार तेईस तक आप इसमें अप्लाई कर पाओगे, यानी नौ जनवरी तक आप इसमें एलिजिबल हैं, पाँच बजे तक आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। और बात करें तो जो पोस्ट का नाम है, पोस्ट का नाम है skilled artisan. यहाँ पे देख सकते हो ग्रुप सी की पोस्ट है ये, नॉन गैजेटेड और नॉन मटेरियल पोस्ट है, जिसमें आपके मैकेनिक के लिए सबसे ज़्यादा पोस्ट है। चार पोस्ट निकाली गई, जिसमें एक एससी की है, एक ईडब्ल्यूएस की है और दो अनरिजर्व कैटेगरी की आपकी पोस्ट निकाली गई है। और उसके बाद में एम वी में आपके जो स्किल वाली पोस्ट है, इलेक्ट्रीशियन के लिए एक पोस्ट है मात्र, वो भी अनरिजर्व कैटेगरी से है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे कॉपर और स्मिथ वाली है, टेनिस स्मिथ वाली, उसके लिए भी एक पोस्ट है। उसके आगे यहाँ पे देख सकते हो अब होल्डर के लिए स्किल्ड में एक पोस्ट ओबीसी के लिए टोटल सात पोस्ट निकाली गई है। इसमें आपके चार ट्रेड दी गई है, तो आप अगर भरना चाहते हो तो भर सकते हो। कम पोस्ट है पर आप भरना चाहते हो तो भर सकते हो। उन्नीस हज़ार से लेके तिरसठ हज़ार के बीच में सैलरी रहने वाली है। अट्ठारह से लेके तीस साल आपकी Age limit इसमें होनी चाहिए। ये है आपके इसमें गवर्नमेंट सर्वेंट हो तो इसमें आपको एज रिलैक्सेशन ज़्यादा मिलेगा। पाँच साल का एस सी एस टी को एज रिलैक्सेशन है और तीन साल का ओबीसी के लिए। क्वालिफिकेशन की बात कर ले तो यहाँ पे देख सकते हो क्वालिफिकेशन है सर्टिफिकेट इन रेस्पेक्टिव ट्रेड, यानी आपके पास ITI सर्टिफिकेट होना चाहिए सबसे पहले तो, और technical education institute recognised by government, यानी एनसीवीटी से हो चाहे आप एससीवीटी से हो। यहाँ पे एनसीवीटी रखा है, वैसे तो गवर्नमेंट दिया गया। उसके बाद में एट्थ पास हो और एक्सपीरियंस होना चाहिए वन ईयर का। अगर आप टेंथ टेंथ पास नहीं हो तो आप इसमें एट्थ पास भी चल जाएगा, और आपके पास वन ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए जो आपके मोटर व्हीकल वाली पोस्ट है। और इसमें आपको हैवी मैकेनिकल व्हीकल का ड्राइविंग लाइसेंस चाहिए, तो ये आप इसके लिए एलिजिबल होंगे, ठीक है। और आगे मेथड ऑफ सिलेक्शन की बात कर ले तो ये अलग अलग पोस्ट इसमें निकाली गई है। तो यहाँ पे समझना ज़रूरी है कि जो इसमें पोस्ट है the certificate in respective trade, तो मतलब जैसे इलेक्ट्रीशियन है तो इलेक्ट्रीशियन में आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए। Any technical institute recognise by government, government द्वारा कोई भी टेक्निकल इंस्टीट्यूट है उसके द्वारा। और तो यहाँ पे और आ गया, मतलब ये नहीं तो ये होना चाहिए आपके पास। तो यहाँ पे ये इनफ है, मतलब आपके पास ITI है तो इनफ है, ITI से आप भर सकते हो, ITI इलेक्ट्रीशियन से आप इसमें एलिजिबल हैं। पर अगर आप एट्थ कर रखिए आपने, एट्थ पास हो आप, और आप एट्थ पास और एक साल का एक्सपीरियंस है इन रेस्पेक्टिव ट्रेड, मतलब आठवीं एट्थ के बाद में अगर आपने ITI की है और वन ईयर का एक्सपीरियंस तो एलिजिबल है। पर अगर आप ये ओनली जो मैकेनिकल मैकेनिकल वाले ट्रेड है, मोटर व्हीकल वाली जो ट्रेड है, उसी में आपको ड्राइविंग लाइसेंस लाइसेंस चाहिए, बाकी इलेक्ट्रिशियन ट्रेड फिटर इनमें नहीं चाहिए आपको driving licence. Method of selection की बात कर ले तो इसमें आपके मेथड ऑफ जो सिलेक्शन रहने वाला है और among the candidate passing the qualification mean competitive exam test होगा basis on the syllabus in the respective trade. Trade से आपका जो syllabus आएगा, syllabus, date, venue, duration it is will be inform to the eligibility candidate along the half permit. जो आपका अभी नहीं दिया गया ये syllabus क्या रहने वाला है, डेट क्या रहने वाली है, वेन्यू क्या रहने वाला है, ड्यूरेशन क्या रहने वाला है, सब आपको बता दिया जाएगा। इंस्ट्रक्शंस देख सकते हो, हिंदी, इंग्लिश, तमिल, इनमें आप इसको भर पाओगे। सौ रुपये आपके फ़ीस लगने वाली है अनरिजर्व कैटेगरी के लिए, ठीक है। और बाकी यहाँ पे देख सकते हो अलग अलग यहाँ पे एलिजिबिलिटी कैंडिडेट यहाँ पे देखने को मिलेगा। पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो चाहिए और इंडियन पोस्टल ऑर्डर के लिए यहाँ पे हंड्रेड रुपीज़ आपके इसमें लगेंगे जब एप्लीकेशन आप भरोगे इसमें। एस सी एस टी के लिए कोई यहाँ पे फ़ीस नहीं लगेगी। पेमेंट यहाँ पे एक्सपेंड कर दिया गया। Application will be rejected due to, किस कारणों से आप यहाँ पे एप्लीकेशन रिजेक्ट होगी। Application should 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 be send through the speed post या रजिस्टर पोस्ट से आप भेजोगे तो यहाँ पे आपके रिजेक्ट कर दी जाएगी, और विदाउट साउंड भेजोगे तो भी रिजेक्ट कर दी जाएगी, विदाउट वैलिड सर्टिफिकेट तो रिजेक्ट कर दी जाएगी, और क्वालिफिकेशन नहीं होगी तो भी। और यहाँ पे सब बहुत सारी चीज़ें दी गई जिसके कारण आपकी रिजेक्ट कर दी जाएगी। आगे बात करें तो इसमें और भी चीज़ें दी गई जिनको अच्छे से आप देख सकते हैं। एप्लीकेशन में आपको क्या क्या चाहिए, एक तो आपको एज प्रूफ यानी टेंथ की मार्कशीट चल जाएगी, education qualification, ITI certificate, technical qualification, ITI certificate, driving licence, motor vehicle के लिए कम्युनिटी कास्ट सर्टिफिकेट चाहिए आपको, और ए डब्ल्यू एस कैटेगरी तो ए डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट आपको इसमें चाहिए होगा। और इसमें बात करें तो application for the post यहाँ पे ट्रेड आ जाएगी आपकी। जब आप इसको भरोगे तो यहाँ पे जैसे इलेक्ट्रिशियन है तो इलेक्ट्रिशियन ट्रेड आ जाएगी, मोटर व्हीकल है तो मोटर व्हीकल, फिटर है तो फिटर। उसके बाद में द स्पीड पोस्ट और रजिस्टर पोस्ट के द्वारा ही आपको should be send through the register post के द्वारा ही आपको इसको भेजना पड़ेगा। Application receive any other mean rejected, मतलब आपको इसमें ऑनलाइन आवेदन नहीं होंगे, इसका ये कहने का मतलब है ऑनलाइन आवेदन इसके नहीं होंगे, ऑफलाइन आवेदन होंगे। आपको ऑफलाइन ही इसका आवेदन करना पड़ेगा, रजिस्टर पोस्ट या स्पीड पोस्ट के थ्रू आपको the manager mail motor vehicle आपको चेन्नई इसको भेजना पड़ेगा। और देख सकते हैं the last date of receipt नौ तारीख से पहले आपको इसको भेजना पड़ेगा, नौ जनवरी से पहले आपको इसको भेजना पड़ेगा। तो उसका कैसे फॉर्म भरना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। ये इसका फॉर्मेट है, इसको आपको प्रिंट करा लेना। यहाँ पे सबसे पहले किस ट्रेड के लिए आप अप्लाई कर रहे हो, जैसे इलेक्ट्रिशियन है तो इलेक्ट्रिशियन, उसके बाद अपना नाम लिख देना, जो भी आपका नाम है कैपिटल लेटर में होना चाहिए सारा, जैसे रमेश, सुरेश, जो भी आपका नाम है।
कम्युनिटी आपकी अनरिजर्व है, एस सी है और जो भी है मतलब यहाँ पे सेलेक्ट कर लें। फ़ोटो चाहिए आपका, खुद का फ़ोटो लगा देना यहाँ पे। डेट ऑफ एप्लीकेशन फ़ीस, यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पे जो भी है, अगर एस सी एस टी कैटेगरी से जीरो यहाँ पे हो जाएगा। यहाँ पे यहाँ पे कुछ नहीं बनना। उसके बाद में एक्सटेंड विद वुमेन, तो यहाँ पे येस कर देना। फादर नेम भर देना, communication address, nationality, date, D O B आपकी लिख देनी है। उसके बाद एज यहाँ पे लिख, कब से कब तक है आपकी वो आ जाएगी, यानी एज अगर आपकी बीस साल है बीस साल, और यहाँ पे ईयर आ जाएगा। और बाकी जो है आपके education qualification, technical ITI qualification, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन का नाम है विद एड्रेस, जो यहाँ पे भी आपने मतलब एक्सपीरियंस लिया है वो यहाँ पे आएगा। Detail of experience respective trade में कितना एक्सपीरियंस है आपके पास, ड्राइविंग लाइसेंस चाहिए और डेट ऑफ प्लेस और सिग्नेचर यहाँ पे आपके आ जाएंगे। कास्ट सर्टिफिकेट है जिनको निकला के आपको बनवाने पड़ेंगे, ऐसा आपके पास कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए, मतलब निकलाना नहीं, अगर आपने बनवा रखा है तो अच्छी बात है। इस फॉर्मेट में होना चाहिए, यानी आपके सेंट्रल का कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए, आ, इसका नहीं चलेगा आपका, क्या बोलते हैं, स्टेट का नहीं चलेगा, गवर्नमेंट सेंट्रल का होना चाहिए। तो ये सभी के अलग अलग कास्ट सर्टिफिकेट दिए गए हैं, तो अगर आप इसके लिए एलिजिबल हैं तो ज़रूर अप्लाई करना। इनकम सर्टिफिकेट भी मांगा गया है यहाँ पे, जो भी ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट होंगे उनके लिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं इकोनॉमिकली वीकर जो सेक्शन है ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट है उनके लिए इनकम सर्टिफिकेट भी बनवाना पड़ेगा। तो अगर आप इसके लिए एलिजिबल हैं तो ज़रूर अप्लाई करना, सिर्फ ITI मांगी गई है। और अगर आप जो रिस्पेक्टिव ट्रेड है उसमें एक्सपीरियंस है एक साल का, आठवीं के बाद में आप कर रहे हो तो एलिजिबल हैं। आठवीं के बाद एट्थ से अगर भरोगे तो वन ईयर का एक्सपीरियंस चाहिए आपको, वन ईयर का, ठीक है। और अगर आप एट्थ से नहीं भर रहे हो तो आपको कुछ भी इसमें नहीं चाहिए होगा, और यहाँ पे दे दिया गया है, ठीक है।